नमस्कार, ये kishmish है और ये सुनहरे रंग वाली kishmish है। kishmish अंगूर को धूप में सुखा के kishmish तैयार की जाती है। अब सात दिन अगर हम इसको धूप में सुखाते हैं तो हरे रंग की kishmish हमें प्राप्त होती है। इसी तरह उसको चौदह दिन हम धूप में अंगूर को सुखाते हैं तो हमें सुनहरे रंग की kishmish मिलती है तैयार। इसी तरह हम उसको अंगूर को 21 दिन धूप में सुखाते हैं तो हमें काले रंग की kishmish मिलती है। हरे रंग की kishmish में कुछ कम गुण होते हैं और जो सुनहरे रंग की kishmish है उससे थोड़ा ज़्यादा गुण उसके अंदर मौजूद होते हैं। इसी तरह जो काले रंग की kishmish होती है उसके अंदर और ज़्यादा गुण पाए जाते हैं। इसकी तासीर गर्म होती है और उसे वात और कफ प्रकृति वाले इसको सूखे ही खाएं, उनके लिए फायदेमंद होता है। इसी तरह जो पित्त प्रकृति वाले हैं, जिनके शरीर में गर्मी ज़्यादा बनती है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि इसको रात को पानी में भिगो के सुबह खाली पेट और सुबह पानी में भिगो के शाम को खाना खाने के बाद या खाना खाने से पहले अपनी बीमारी के अनुसार इसका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। इसमें बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर की बीमारियों को दूर करने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। इसकी मात्रा बताया तो 10 से 15 ग्राम इसको आप सुबह खा सकते हैं, 10 से 15 ग्राम दोपहर को खा सकते हैं, 10 से 15 ग्राम आप इसको शाम को खा सकते हैं। मतलब पूरे दिन में आप इसको 30 से 45 ग्राम खाएंगे तो कभी आपको नुकसान नहीं करेगी। इसकी तासीर बताता हूँ। इसकी तासीर अगर हम सूखा खाते हैं इसको तो गर्म तासीर होती है। इसी को अगर हम भिगो के खाते हैं तो इसकी तासीर बदल जाती है, वो इसकी तासीर फिर ठंडी हो जाती है। तो इसीलिए मैंने आपको बोला कि जो पित्त प्रकृति वाले उनको भिगो के खाना चाहिए। इसको खाने का सही तरीका क्या है? इसको खाने का कोई सही तरीका नहीं है। आप इसको वैसे सूखा भी खा सकते हैं और इसको भिगो के भी खा सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको कि बताया कि कौन सी वात और कफ प्रकृति वाले सूखा भी खा लें और पित्त प्रकृति वाले इसको भिगो के खा लें। अब इसके बाद इसको कितने समय खाना चाहिए? ज़्यादातर बीमारियों में सुबह और शाम को खाया जाता है। ज़्यादातर बीमारियों में सुबह खाली पेट इसको खाने की सलाह देते हैं, मगर कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जिसमें दिन में तीन बार भी इसका इस्तेमाल करने को कहते हैं। अब इसके बाद इसको कितने समय खाएं कि हमारी तकलीफ दूर हो जाए? किसी भी बीमारी की समय के अनुसार उसका देखा जाता है कि उस बीमारी की स्टेज कौन सी है, उसके अनुसार बताया जाता है कि जी आप इतने दिन इतने महीने इसका इस्तेमाल करें तो आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी। उदाहरण के लिए कहता हूं कि अगर मान लीजिए आपकी बीमारी एक साल पुरानी है तो इसका आप एक महीने इस्तेमाल करेंगे तो आपकी बीमारी छूट जाएगी। इसी तरह एक साल से तीन साल पुरानी है तो एक से तीन महीने इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपकी बीमारी खत्म हो जाएगी। बाकी आपकी बीमारी जैसे ही खत्म हो जाए इसका इस्तेमाल आप बंद कर सकते हैं। इसकी किसी तरह की कोई आदत भी नहीं पड़ती, इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता।
बस अपनी प्रकृति को पहचानें, उस प्रकृति के अनुसार इसका इस्तेमाल करें और उचित मात्रा में इसका इस्तेमाल करें, आपको कभी नुकसान नहीं करेगी। किस बीमारी में कैसे खाना है, वो जड़ी बूटी के साथ या कैसे इस्तेमाल करना है, मैं वो आपको इस वीडियो में अच्छे से बताऊंगा, ताकि उस हिसाब से इसका इस्तेमाल करके आप लाभ उठा सकें। जो लोग कब्ज से परेशान हैं उन लोगों को कहना चाहूंगा कि kishmish को 8 से 10 दाने मुंह में रख के चबा के ऊपर से गर्म दूध पी जाएं, या फिर दूध में उसे उबाल के उस दूध को खाना खाने के बाद सोने से 2 घंटा पहले इसका इस्तेमाल करेंगे तो पेट साफ हो जाएगा। अगर इस तरीके से भी नहीं लेना चाहते तो एक और तरीका है, सुबह पानी में इसको भिगो दें 8 से 10 दाने, शाम को खाना खाने के बाद वो 8 से 10 दाने चबा के ऊपर से गर्म दूध पीना आपके लिए बहुत फायदेमंद है। इससे क्या होगा, आंतड़ियों को ताकत मिलेगी, उसमें जो खुश्की ज़्यादा हो गई है, उसके अंदर कमजोरी आ गई है तो वो हमेशा के लिए दूर हो जाएगी, क्योंकि इसके अंदर फाइबर अच्छी मात्रा में पाया जाता है और भी बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जिससे आपकी आंतड़ियां व उनकी झिल्लियों को ताकत मिलेगी, वो अपना काम ठीक ढंग से करेंगी और कब्ज की शिकायत हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। बहुत से लोगों को खाया पिया लगता नहीं है, वजन बढ़ता नहीं है, जाता कहाँ है, उनका लीवर गर्मी बना देता है या अन्य कोई कारण होते हैं जिसकी वजह से उनका खाया पिया लगता ही नहीं है। तो उन लोगों को कहूँगा आप परेशान बिल्कुल मत होइए। kishmish खाना खाया आपने, उसके बाद 4 से 5 दाने अच्छे से चबा लीजिए। दोपहर को खाना खाया आपने, उसके बाद आप kishmish के 4 से 5 दाने चबा लीजिए। रात को खाना खाया आपने, 4 से 5 दाने kishmish के चबा लीजिए। इससे क्या होगा, इसके अंदर प्रोटीन और अन्य विटामिन्स जो पाए जाते हैं वो आपके शरीर में जो भी आपने खाना खाया उसको तो हजम कर ही देंगे, मगर उसमें से जो पोषक तत्व हैं वो भी आपके शरीर में लगा देंगे, जिससे आपका वजन बढ़ता चला जाएगा। और आप जब लगे कि अब मेरा शरीर कद के अनुसार से बिल्कुल अच्छा हो गया वजन, तो उसको छोड़ दें। फिर जो लोग रोजाना kishmish का इस्तेमाल चाहे भिगो के चाहे वैसे सूखे तौर पे खाते हैं, उन लोगों को कैंसर का खतरा नहीं होता है। और जिन लोगों को कैंसर की शिकायत है वो लोग kishmish को सूखे या भिगो के खाते हैं तो उनकी कैंसर की जो कोशिकाएं हैं धीरे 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 सिकुड़ने लग जाती हैं और वो नष्ट होने लग जाती हैं। उनके लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित होता है। जो लोग ये चाहते हैं कि जी हमारे चेहरे पे झाइयाँ ना पड़े, पिंपल्स ना आए, झुर्रियाँ ना पड़े और हमारा चेहरा हमेशा जवान दिखे, ऐसे लोग अगर kishmish को रात को पानी में भिगो के छोड़ देते हैं, सुबह खाली पेट रोजाना 8 से 10 दाने खाते हैं, तो उनकी त्वचा एकदम हमेशा खिलखिलाती हुई चमकती हुई नजर आती है और उस चेहरे पे कभी पिंपल्स, झुर्रियाँ या झाइयों की शिकायत नहीं आती और उनकी त्वचा उनके उम्र से कम ही नजर आती है और उनका चेहरा भी बहुत अच्छा ओजवान नजर आता है। जो लोग बालों के झड़ने की समस्या से परेशान हैं उन लोगों को कहना चाहूँगा, इसके अंदर आयरन और बहुत सारे विटामिन्स पाए जाते हैं, विटामिन बी जो की श्रेणी में आते हैं विटामिन्स, वो अच्छी मात्रा में इसमें पाए जाते हैं। और भी बहुत सारे ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो बालों को झड़ने से रोकता है और बालों को प्राकृतिक रंग बन में बनाए रखता है। उसके लिए क्या करना होता है, इसे 8 से 10 दाने रात को पानी में भिगो के सवेरे खाली पेट उस दानों को खाया जाता है। ऊपर से गाय का दूध पीने से बाल की जड़ें बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाती हैं, बाल झड़ने बंद हो जाते हैं और बाल बिल्कुल प्राकृतिक रंग में बने रहते हैं, जल्दी से सफ़ेद नहीं होते हैं। कई लोग पूछते हैं जी शुगर पेशेंट हैं, क्या हमें kishmish खा सकते हैं? वैसे तो उनको kishmish सूखे तौर पे नहीं खा सकते, मगर वो रात को पानी में 8 से 10 दाने पानी में भिगो के सवेरे उसको अच्छे से दबा के उसके बाद वो सुबह खाली पेट खा सकते हैं, क्योंकि ये आमाशय और अग्नाशय को ताकत देता है, जिससे कि इसको सूखे तौर पे मत खाएं, भिगो के आप खा सकते हैं। इससे आपकी शुगर नहीं बढ़ेगी और आप अपने आप को ताकतवर भी महसूस करेंगे, क्योंकि शुगर हमेशा नसों को, हड्डियों को, शरीर के अंगों को कमज़ोर करता है। उसमें अगर इसका इस्तेमाल किया जाए तो शरीर में किसी प्रकार की कमज़ोरी नहीं आती, चाहे अंदरूनी हो चाहे बाहरी हो, दोनों में से कोई कमज़ोरी महसूस नहीं होती और हमेशा व्यक्ति अपने आप को स्वस्थ महसूस करता है। जिन लोगों का बीपी बढ़ा हुआ रहता है, खास तौर पे हमेशा जरा सा उनको कुछ कह दीजिए तो एकदम झुंझला जाते हैं, गुस्सा आ जाता है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा रात को पानी में 8 से 10 दाने आप kishmish के भिगोइए, सुबह खाली पेट खाइए और सुबह भिगोइए, शाम को खाना खाने के आधे घंटे बाद इसका इस्तेमाल करिए। इससे क्या होगा कि आपकी शरीर की, दिल की नसें नाड़ियां ताकतवर बन जाएगी, उसके अंदर खून का दौरा जो प्रेशर डालता है, दबाव डालता है, जिससे आपका बीपी बढ़ता है या नसें आपकी अकड़ जाती हैं, जिसकी वजह से उनमें तनाव उत्पन्न हो जाता है और आपका बीपी बढ़ जाता है। ये सब तनाव, ये इसमें इतने पोषक तत्व पाए जाते हैं, ये आपकी नसें नाड़ियों को ताकत देता है और कभी भी रक्त के दाब को नसों नाड़ियों पे पूरी तरह से नष्ट कर देता है, उसको उसके ऊपर दबाव महसूस करने ही नहीं देता कि तनाव, जैसे हम कहते हैं ना हाय हमें टेंशन महसूस हो रही है, इसी तरह हमारी नसें नाड़ियां होती हैं, जब इनको टेंशन महसूस होता है ना तो ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो जब ये नसों में तनाव को महसूस ही नहीं होने देती तो बीपी कैसे बढ़ेगा। तो उनके लिए बहुत फायदेमंद है जिनका बीपी बढ़ता है। इन नसें नाड़ियों को ताकत भी देता है और उनमें तनाव उत्पन्न होने नहीं देता है, जिससे कि व्यक्ति का बीपी हमेशा बिल्कुल नॉर्मल रहता है। जिन लोगों को एनीमिया की शिकायत है, चेहरा और शरीर की त्वचा जो है पीली सफ़ेद नजर आती है, कमजोरी महसूस होती है, सांस फूलता है, थोड़ा भी काम करते हैं, ऐसे लोग अगर kishmish को रात को पानी में भिगो के सुबह खाली पेट खाते हैं, सुबह भिगो के शाम को खाना खाने के 1 घंटे बाद खाते हैं, तो बहुत जल्दी उनके शरीर में खून की पूर्ति हो जाती है। खून में और भी जो कोशिकाएं होती हैं, सेल्स जिसे हम कहते हैं, वो पूरी ठीक ढंग से उचित मात्रा में बनने लग जाते हैं, जिससे एनीमिया की शिकायत हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। जो लोग पेट के पाचन से परेशान हैं, कुछ भी खाते हैं तो एसिड बनता है, गैस बनता है, पेट हमेशा भारी रहता है, खट्टी डकारें आती हैं और पेट में दर्द बनता है, ऐसे लोग अगर kishmish को सूखे तौर पे और या मान लीजिए रात को पानी में भिगो के सुबह और सुबह भिगो के रात को, दोनों में से कोई एक तरीके से भोजन के बाद इस्तेमाल करते हैं तो उनके पाचन से संबंधित विकार दूर हो जाते हैं, क्योंकि आमाशय, आंतड़ियों, लीवर को ताकत देता है, जिससे कि ये अपना काम ठीक ढंग से करते हैं और पाचन में कभी परेशानी नहीं आने देते और हमेशा इंसान को स्वस्थ रखने में उनकी मदद करते हैं। बुखार किसी भी प्रकार का होता है तो क्या करता है, वो शरीर का ताप बढ़ा देता है और पाचन को कमजोर कर देता है, जिससे किसी भी प्रकार के बुखार में आप क्या कहेंगे कि जी मुझे शरीर में कमजोरी महसूस हो रही है, थकावट महसूस हो रही है और मेरा शरीर टूटा हुआ सा महसूस हो रहा है। तो वो किसी भी प्रकार के बुखार में कमजोरी आना, ठंड लगना तो स्वाभाविक होता है। तो उसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर उस स्थिति में kishmish को दूध में पका के लिया जाए या सूखी kishmish खाई जाए या रात को पानी में भिगो के सुबह खाली पेट खाया जाए, सुबह भिगो के रात को, तीनों में से कोई तरीके से अगर kishmish खाई जाती है तो शरीर में कमजोरी नहीं आती, मूत्र और मल के रास्ते पूरे शरीर की शुद्धि हो जाती है, रस रक्त धातुओं की शुद्धि हो जाती है, जिससे कि बुखार अपने आप उतर जाता है। बुखार कभी अपने आप नहीं होता, किसी न किसी इन्फेक्शन के कारण होता है, चाहे बैक्टीरिया, वायरस या फंगस के इन्फेक्शन से हो, चाहे आपके शरीर में वात पित्त कफ दोष बढ़ जाने के कारण हो, चाहे आपके अंदरूनी अंगों में खान पान रहन सहन के कारण किसी प्रकार का इन्फेक्शन उत्पन्न हो जाता है, उसके लक्षण के तौर पे आपके सामने बुखार मौजूद होता है। तो अगर kishmish का इस्तेमाल किया जाए तीनों तरीकों में 8 से 10 दाने इस्तेमाल करने से बुखार की समस्या भी दूर हो जाती है, कमजोरी भी नहीं आती और हमेशा इंसान अपने आप को ताकतवर महसूस करता है। जो लोग आंखों की समस्या से परेशान है, मोतियाबिंद है, शाम को दिखता नहीं, नज़र धीरे धीरे कमज़ोर हो रही है, ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा 8 से 10 दाने kishmish के लेके रात को पानी में भिगो दीजिए, सवेरे खाली पेट उसको खाइए, सुबह भिगो दीजिए, शाम को खाना खाने से आधा घंटा पहले इसको खाइए, आपकी रोशनी आंखों की बढ़ती चली जाएगी। मोतियाबिंद वो रात के समय या शाम के समय दिखना कम हो जाता है, उसकी समस्या भी धीरे धीरे आपकी दूर होती चली जाएगी। जिन पुरुषों को अपने साथी के साथ संभोगिक क्रिया करने से पहले ही वीर्य का स्खलन हो जाता है या करते समय ही एकदम समय से पहले वीर्य का स्खलन हो जाता है या अपने साथी के साथ ठीक ढंग से संभोगिक क्रिया नहीं कर पाते, उसे हम शीघ्र पतन व नामर्दी बोलते हैं। ऐसे पुरुष अगर इसको दूध के साथ 8 से 10 दाने खा के ऊपर से गाय का गर्म दूध इस्तेमाल करते हैं तो उनकी शीघ्र पतन और नामर्दी की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाती है। जिन पुरुषों के अंदर वीर्य कम बनता है या वीर्य में शुक्राणु वीर्य बनते हैं मगर उसमें शुक्राणु नहीं बनते हैं, उन पुरुषों के लिए भी आठ से दस दाने सुबह शाम गाय के गर्म दूध के साथ खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तेमाल करने से वीर्य की मात्रा अच्छी बनती है, उसके अंदर शुक्राणु ज़्यादा मात्रा में बनते हैं और बहुत जल्द वो अपने आप को अब बहुत अच्छा और ठीक महसूस करके और अपने आप को पूरी तरह से ठीक कर लेते हैं। कई लोगों को देखता हूं कि दांत समय से पहले सड़ने लग जाते हैं, भुरने लग जाते हैं, मसूड़ों से खून आने लग जाता है, मसूड़ों से मवाद आता है, मसूड़ों में पायरिया की शिकायत हो जाती है, गालों में साइड में सफ़ेद सफ़ेद से दाग होने लग जाते हैं या मान लीजिए दाने निकल आते हैं। तो हम उनको कहते हैं कि जी आपका पेट ठीक ढंग से काम नहीं कर रहा, जिसकी वजह से आपको ये परेशानी आ रही है। तो उनको जब ये बताते हैं कि जी आप kishmish रात को पानी में आठ से दस दाने भिगो दें, सुबह उसे चबा के अच्छे से खाएं, तो कुछ ही समय में देखते हैं कि उनका दांत जो सड़ने लग गया था वो बिल्कुल ठीक हो जाता है, मुंह की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाती है, मुंह में छाले वगैरह या बार बार मुंह से परेशानी उनको नहीं आती है और मुंह में दाने वगैरह नहीं आते, जीभ में जो मैल बहुत ज़्यादा जमी रहती है, हम कहते हैं जी पाचन तंत्र से ही संबंधित है ये रोग, तो उनको बहुत अच्छा लाभ मिलता है। पायरिया की शिकायत, मुंह से बदबू आना, ये समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाती है। जो लोग मुख पाक जो कहते हैं मुंह में अल्सर, मुंह में छाले से परेशान रहते हैं, उनके लिए भी रात को आठ से दस दाने kishmish के पानी में भिगो के सुबह खाली पेट चबा के खाने से मुंह के छालों की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाती है, क्योंकि उसके भिगो के खाने से उसकी तासीर ठंडी हो जाती है। जो हमारे मैदे जिसे हम आमाशय बोलते हैं और लीवर आंतों की गर्मी जो ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में बनती है वो नहीं बनती और ऊपर की तरफ गर्मी नहीं आती, तो मुंह के छाले भी नहीं होते। मतलब मुख की पूरी तरह से समस्याओं को दूर करता है kishmish. कई लोगों में एनर्जी लेवल बहुत कम होता है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि वो पता है क्या करते हैं, अगर उनको कहेंगे ना कि ये काम कर ले, ये काम करा, ये काम करा, तो वो कहते हैं नहीं आज नहीं कल कर लेंगे, कल नहीं परसों कर लेंगे। मतलब एनर्जी लेवल कम, यार थकावट महसूस हो रही है, कमजोरी महसूस हो रही है। ऐसे लोग अगर उनको आप एक एक्सपेरिमेंट करके देखना, अपने आप का शरीर थका हुआ ना, चार से पांच दाने kishmish के चबा के निगल जाना और उसी टाइम आपको लगेगा कि एकदम शरीर में ऊर्जा आ गई, क्योंकि इसके अंदर ग्लूकोज बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जिससे शरीर में ऊर्जा एकदम बढ़ जाती है। और सबसे बड़ी बात, ये ग्लूकोज शुगर को भी नहीं बढ़ने देता। सबसे बड़ी बात ये हो जाती है। मैंने आपको बोला भी शुगर वाले इसको भिगो के खा सकते हैं। तो इसको कहने का मतलब सूखा या भिगो के खाने से शरीर में ऊर्जा की शक्ति बढ़ जाती है, जिससे आप जो भी काम में लापरवाही नहीं करेंगे और आलसपन तो बिल्कुल हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। जिन लोगों की हड्डियां कमज़ोर है या ऑस्टियोपोरोसिस की शिकायत है, हड्डियों के अंदर गाढ़ापन कम हो गया जिससे हड्डियां नरम और कमज़ोर पड़ गई हैं, हड्डियों में जगह-जगह दर्दों की शिकायत रहती है, ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा इसके अंदर कैल्शियम और अन्य विटामिन्स बहुत पाए जाते हैं जो दांत की हड्डी, शरीर की हड्डियों को ताकत देता है, ऑस्टियोपोरोसिस को ख़त्म करने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है। इसको रात को पानी में आठ से दस दाने भिगो के आप इस्तेमाल कर सकते हैं सुबह खाली पेट, और सुबह भिगो के शाम को खाना खाने के एक घंटे बाद इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद शाम को जो आप इसका इस्तेमाल करें तो उसके ऊपर से गाय का दूध पीना चाहे तो वो और भी अच्छा रहेगा, सोने पे सुहागा वाला काम हो जाएगा। उससे आपकी हड्डियां भी मजबूत रहेंगी, पेट भी साफ रहेगा और शरीर भी स्वस्थ रहेगा आपका। जो लोग बार बार बीमार पड़ते हैं या आजकल बैक्टीरिया वायरस हमारे पे हावी हो गए हैं, वो क्यों हावी हो गए कि हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रणाली जिसे कहते हैं श्वेत रक्त कण, वाइट ब्लड सेल्स की मात्रा कम हो जाती है, जिसकी वजह से हम बार बार बीमार पड़ने लग जाते हैं। तो इसके अंदर ऐसे गुण पाए जाते हैं जो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रणाली को बढ़ा देता है। और सबसे बड़ी बात ये, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रणाली को उतना ही बढ़ा देता है जितना हमारे शरीर को ज़रूरत है, जिससे कि हमारे शरीर में कभी भी बैक्टीरिया वायरस का इन्फेक्शन ना हो पाए और हम हमेशा स्वस्थ बने रहें। जो महिलाएं शादीशुदा हैं और वो चाहती हैं कि मैं गर्भ धारण करूं, मगर कई कारणों से वो गर्भ धारण नहीं कर पाती, ऐसी महिलाएं अगर kishmish को आठ से दस दाने रात को पानी में भिगो देती हैं, सुबह खाली पेट खाती हैं, तो बहुत जल्द उनको गर्भाशय से संबंधित सभी प्रकार के विकार दूर हो जाते हैं और बहुत जल्द उनका गर्भ स्थापन हो जाता है, जिसे कहते हैं गर्भ धारण की शक्ति उनके अंदर बढ़ जाती है और वो गर्भ को धारण कर लेती हैं। kishmish के मैंने आपको इतने सारे फायदे बताए, तो इसके कुछ नुकसान हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, हर चीज़ के कोई ना कोई फ़ायदे होते हैं तो एक आधा नुकसान भी होता है। सबसे पहला, जो मैंने आपको मात्रा बताई है उससे ज़्यादा मात्रा में इसका इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा हर चीज़ की अति नुकसानदायक होती है। सबसे पहले अगर हम इसको सूखे तौर पे ज़्यादा मात्रा में खा लेंगे तो ये हमें गर्मी पैदा कर देगी शरीर में, जिससे कि हमारे शरीर में एलर्जी हो सकती है। इसीलिए ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में इसका इस्तेमाल मत करें। ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में लेंगे तो एक आधे दस्त की शिकायत भी हो जाएगी और शरीर का वजन भी तेज़ी से बढ़ने लगेगा। इसीलिए खास तौर पे कहूँगा, जितनी मात्रा बताई है उसी हिसाब से इसका इस्तेमाल करके लाभ उठाएं। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।